नमस्कार, BYJU'S IAS में आपका स्वागत है। आज की तारीख है 13 फरवरी 2021 और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं द हिंदू अखबार में आए हुए कुछ प्रमुख आलेखों और एडिटोरियल्स पर, जिसके तहत हम मुख्य परीक्षा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अभ्यास प्रश्नों की भी चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की जो हमारी पहली खबर है वह है फ्रंट पेज, पेज नंबर एक से ली गई है और मुख्य रूप से जीएस पेपर वन में सामाजिक मुद्दों से इसका संबंध है। मुख्य रूप से यह संबंधित है अंतरजातीय विवाह पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए एक हालिया निर्णय से, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट द्वारा अंतरजातीय विवाहों को समाज में जातिगत और सामुदायिक तनाव को कम करने की दिशा में काफी महत्वपूर्ण माना गया है। इसके संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्णय दिया है कि समाज के युवा वर्ग द्वारा, जो शिक्षित युवा वर्ग है, उसके द्वारा समाज में अंतरजातीय विवाहों को बढ़ावा दिए जाने के माध्यम से समाज में जो जातिगत और सामुदायिक आधार पर तनाव हैं उनको कम करने में काफ़ी सहायता मिल सकती है। और मुख्य रूप से जब शिक्षित युवा वर्ग द्वारा अपने जीवन साथी का चुनाव किया जाता है तो इसके संदर्भ में व्यक्तिगत स्वतंत्रता को महत्व देने की आवश्यकता है। मुख्य रूप से व्यक्तिगत चयन का ये जो अधिकार है, इसका संबंध आप जीवन जीने के अधिकार और अनुच्छेद 21 से भी इसको जोड़कर देख सकते हैं। इसके संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट द्वारा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा लिखित जाति भेद के बीज नाश यानी एनिहिलेशन ऑफ कास्ट का भी संदर्भ दिया गया। इसके तहत डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा, जिन्हें हम संविधान के पिता के रूप में जानते हैं, उनके द्वारा जाति भेद के बीज नाश को किए जाने के संदर्भ में एक महत्वपूर्ण उपाय के रूप में अंतरजातीय विवाह को मंजूरी दी गई। उनके अनुसार रक्त का सम्मिश्रण ही अकेले परिजन भावना के होने का एहसास पैदा कर सकता है और जब तक कि यह रिश्तेदारी वाली भावना, दयालुता की भावना सर्वोपरि नहीं होगी, तब तक जो जातिगत आधार पर समाजों में अलगाववादी भावना देखी जाती है, एक एलियन होने की, विदेशी होने की भावना जो देखी जाती है, वह तब तक गायब नहीं होगी जब तक समाज में अंतरजातीय विवाहों को बढ़ावा नहीं दिया जाएगा। हाल के समय में जिस प्रकार से अंतरजातीय और अंतर धार्मिक विवाह केंद्र में रहे हैं, उसके दृष्टिकोण से सुप्रीम कोर्ट का यह निर्णय काफ़ी महत्वपूर्ण है। हाल के समय में अनेक राज्यों द्वारा धर्मांतरण को रोके जाने के संदर्भ में तथाकथित लव जिहाद के संदर्भ में काफ़ी सारे कानून बनाए गए हैं। इसमें उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों की महत्वपूर्ण भूमिका है। हालाँकि इसके संदर्भ में जब जब कोर्ट्स में या फिर आप कह सकते हैं उच्च न्यायालयों और सुप्रीम कोर्ट में जब इसके संदर्भ में फैसले आते हैं तो उनका लगातार ये कहना है कि जीवन साथी के चुनाव में परिवार अथवा समुदाय की सहमति से आवश्यक जो भूमिका होती है, वह एक वयस्क द्वारा या फिर दो वयस्कों द्वारा विवाह के संदर्भ में लिए गए चयन की होती है और यदि दो वयस्क आपस में विवाह करना चाहते हैं तो इसमें परिवारों और समुदायों के स्थान पर स्वयं वयस्कों द्वारा किए गए चयन को सर्वाधिक प्राथमिकता दिए जाने की आवश्यकता है। अब यह जो पूरा मामला है, वह हाल ही में एक अंतरजातीय विवाह की पृष्ठभूमि में आया है, जिसमें एक एमबीए ग्रेजुएट द्वारा एमटेक असिस्टेंट प्रोफेसर के साथ अंतरजातीय विवाह किया गया। पूर्ण रूप से, काफ़ी उच्च रूप से शिक्षित होने के बावजूद उनके परिवारों द्वारा इस विवाह को इसलिए स्वीकार नहीं किया गया कि दोनों अलग-अलग जातियों से विद्यमान थे। साथ ही साथ जब यह मामला पुलिस तक चला गया, तब पुलिस ने भी इसके संदर्भ में वयस्कों का साथ ना देकर महिला को परिवार के पास आने का ही आदेश दे दिया। अंततः यह जो मामला है वह सुप्रीम कोर्ट में गया और सुप्रीम कोर्ट ने अब इसके संदर्भ में एक महत्वपूर्ण निर्णय दिया है, जिसके तहत विवाह करने में वयस्कों की स्वतंत्रता और चयन के अधिकार को सर्वाधिक महत्व दिया गया है। इसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर भी अपने मत को व्यक्त किया है कि जब भी इस प्रकार के सामाजिक रूप से संवेदनशील मामले आए तो इसमें पुलिस और जाँच अधिकारियों को किस प्रकार की भूमिका निभाई जानी चाहिए, इसके संदर्भ में ट्रेनिंग भी दिए जाने की आवश्यकता है, क्योंकि यदि हम इसके संदर्भ में बेहतर ढंग से ट्रेनिंग नहीं देंगे तो न केवल अंतरजातीय विवाहों के प्रसार पर हम प्रभावी रूप से उसको रोक लगाए जाने के संदर्भ में नकारात्मक भावनाओं को बनाएँगे, साथ ही साथ हमें इस संदर्भ में यह समझे जाने की भी आवश्यकता है कि संवैधानिक मूल्यों के अनुरूप यदि पुलिस और जाँच अधिकारी व्यवहार नहीं करेंगे तो अंतर्जातीय विवाह समाज में अभी भी नकारात्मक रूप में ही देखे जाएँगे। यही कारण है कि सुप्रीम कोर्ट का वर्तमान निर्णय न केवल अंतर्जातीय विवाहों को बढ़ावा दिए जाने के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, साथ ही साथ सामाजिक रूप से संवेदनशील जो इस प्रकार के केस लगातार आते रहते हैं, उनके संदर्भ में भी हम किस प्रकार से संवैधानिक मूल्यों के अनुरूप निर्णय ले सकें, इसके दृष्टिकोण से भी इसकी काफ़ी महत्ता। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर नौ में दिए गए एक अन्य आलेख की, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में पॉलिटी और गवर्नेंस से है। यह संबंधित है लोकसभा द्वारा पारित किए गए एक कानून से, जिसका नाम है मध्यस्थता और सुलह संशोधन अधिनियम 2021। यदि हम इस अधिनियम के महत्वपूर्ण प्रावधानों के बारे में बात करें तो इसके माध्यम से अब जो मध्यस्थता मामले होते हैं, उन मध्यस्थता मामलों के संदर्भ में जो इससे संबंधित हितधारक पक्ष हैं, वह उन मध्यस्थता पुरस्कारों अथवा निर्णयों के परिवर्तन पर बिना शर्त स्टे लगवा सकते हैं, जहाँ पर मध्यस्थता समझौते या अनुबंध धोखाधड़ी या भ्रष्टाचार से प्रेरित हो। और सरकार द्वारा मध्यस्थता पुरस्कारों के संदर्भ में यह जो कानून में परिवर्तन किया गया है, इसको पूर्व व्यापी रूप में या फिर आप कह सकते हैं पिछली तारीख से लागू किया गया है और यह 23 अक्टूबर 2015 से लागू किया जाएगा। इसमें जो संशोधन हुआ है उसके अनुसार यदि न्यायालय को लगता है कि प्रथम दृष्टया जो मध्यस्थता समझौते या अनुबंध पुरस्कार हुए हैं वह किसी प्रकार की धोखाधड़ी या भ्रष्टाचार से प्रभावित हैं, तो वह मध्यस्थता समझौते पर रोक लगा सकता है। इससे पहले क्या होता था? तो इससे पहले ये होता था कि जब भी मध्यस्थता निर्णय किया जाता था तो वह लागू होता ही था, यानी वह बाध्यकारी था, भले ही कानून की धारा 36 के तहत अदालत में इसके खिलाफ अपील दायर की गई हो। और अब जो कानून में संशोधन हुआ है उसके माध्यम से इस प्रकार के मध्यस्थता समझौतों को रोके जाने की व्यवस्था की गई है, जिसका काफी महत्वपूर्ण प्रभाव भविष्य में देखा जा सकता है। अब इसी के संदर्भ में जो लोकसभा में बहस हुई, उसके संदर्भ में सरकार ने मुख्य रूप से न्यायपालिका की भूमिका के संदर्भ में अपने मत को व्यक्त किया। इसके तहत सरकार द्वारा इस बात पर बल दिया गया है कि चूंकि भारत में संविधान के माध्यम से शक्ति पृथकीकरण को मान्यता दी गई है और इसके माध्यम से कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका तीनों की अलग-अलग भूमिकाएँ स्पष्ट की गई हैं, अतः इस शक्ति पृथकीकरण को ध्यान में रखते हुए हाल के समय में जिस प्रकार से न्यायपालिका ने अपनी भूमिका का अतिक्रमण किया है और उसके आधार पर जिस प्रकार से न्यायपालिका द्वारा कार्यपालिका और विधायिका के क्षेत्र में जाकर निर्णय लेते हुए उन पर जिस तरीके से न्यायपालिका की अति सक्रियता का आरोप लगाया गया है, उससे न्यायपालिका को बचे जाने की आवश्यकता है। मुख्य रूप से वर्तमान में जिस तरीके से जनहित याचिकाओं या फिर जिसे अंग्रेजी में पीआईएल कहते हैं, उनकी भूमिका जिस प्रकार से बढ़ी है, उसके चलते कई बार न्यायपालिका इस प्रकार के निर्णय लेता दिखाई देता है। इसके संदर्भ में ही अब सरकार ने ये व्यक्त किया है कि इस पूरे मामले के संदर्भ में न्यायपालिका को विवेक के आधार पर निर्णय लेने की आवश्यकता है और मुख्य रूप से जनहित याचिकाओं के संदर्भ में भी हमें एक विवेकपूर्ण तरीके से निर्णय लेना होगा ताकि किसी भी सरकार के अंग पर अथवा किसी भी प्रकार के दूसरे राज व्यवस्था के अंग पर इस प्रकार के आरोप ना लग सकें। मुख्य रूप से न्यायपालिका को इसके संदर्भ में जो अन्य महत्वपूर्ण मामले हैं उन पर भी समय-समय पर गौर किया जाना चाहिए, जैसे कि न्यायपालिका को देखना चाहिए कि श्रमिकों की दशाएँ किस प्रकार की हैं, श्रमिकों को मानकों के अनुसार भुगतान वेतन दिया जा रहा है अथवा नहीं, और यदि वो इसके संदर्भ में मुख्य रूप से आप कह सकते हैं मूल अधिकारों की रक्षा के संदर्भ में अगर न्यायपालिका कार्य करें तो इसके बेहतर परिणाम आ सकते हैं, जिसको सुनिश्चित किए जाने की आवश्यकता है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर छः में दिए गए एक और आर्टिकल की, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में पॉलिटी और गवर्नेंस दोनों से है। मुख्य रूप से यह संबंधित है हाल ही में चर्चा में रहे इंटरनेट आधारित ओवर-द-टॉप स्ट्रीमिंग सेवाओं के विनियमन से, और इसके संदर्भ में एक नवीन घटनाक्रम ये देखा गया है कि जो OTT स्ट्रीमिंग सेवाएँ हैं उनके द्वारा एक नवीन कोड संहिता को अपना लिया गया है। अब ये जो पूरा जो वाद विवाद है उस पे हम काफ़ी दिनों से चर्चा कर रहे हैं, जिसमें ओवर-द-टॉप स्ट्रीमिंग सेवाओं के विनियमन का जो प्रश्न है वो काफ़ी लंबे समय से चर्चा का विषय है। इसके संदर्भ में नवंबर ने सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा यह कहा गया था कि वह जल्द ही ओवर-द-टॉप स्ट्रीमिंग सेवाओं का विनियमन करने के लिए एक नवीन रेगुलेशन प्रस्तुत करेगा। हालाँकि अब स्वयं OTT सेवाओं द्वारा इसके संदर्भ में प्रयास किया गया है और इस बात पे बल दिया गया है कि किस प्रकार से भारत में OTT स्ट्रीमिंग सेवाओं के संदर्भ में स्व विनियमन की अधिक आवश्यकता है। तो मुख्य रूप से इंटरनेट और मोबाइल एसोसिएशन ऑफ इंडिया द्वारा इसके संदर्भ में कार्य किया गया है। हाल के समय में जिस प्रकार से विविध प्रकार की जो वेब, वेब सीरीज आदि आई हैं और उन वेब सीरीज जैसे कि तांडव आदि, उन पर जिस प्रकार से आरोप लगाए गए हैं, जैसे कि अश्लीलता को बढ़ावा, सामाजिक शत्रुता को बढ़ावा, धार्मिक भावनाओं को आहत करना आदि, उस पूरी पृष्ठभूमि में सूचना और प्रसारण मंत्रालय उसको विनियमित करने की बात कर रहा था। हालाँकि इसकी आलोचना इस आधार पर की जा रही थी कि OTT प्लेटफॉर्म पर सरकारी विनियमन से ज़्यादा आवश्यक है कि खुद OTT प्लेटफॉर्म इसके संदर्भ में कार्य करें। और अब इसके माध्यम से OTT प्लेटफॉर्म यह प्रयास कर रहे हैं कि वह खुद से ही स्व विनियमन के एक रेगुलेशन के साथ सामने आ सकें। मुख्य रूप से इसके माध्यम से जो भारतीय दंड संहिता है आईपीसी, उसके प्रावधानों पर बल दिया गया है। साथ ही साथ भारत में महिला और बच्चों से संबंधित जो अधिकार और कानून हैं उनका सम्मान किया जा सके। कॉपीराइट और आयु के अनुरूप सर्टिफिकेशन और पेरेंटल कंट्रोल को स्थापित किया जा सके। मुख्य रूप से इसके माध्यम से कोशिश ये की गई है कि भारतीय संविधान में जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से संबंधित संवैधानिक प्रावधान हैं, उनको हम बना के रख सकें। अब ये जो रेगुलेशन आए हैं, वह मुख्य रूप से 2016 में श्याम बेनेगल की अध्यक्षता में गठित फ़िल्म सर्टिफिकेशन पर एक्सपर्ट कमेटी के सुझावों पर भी आधारित हैं। यह जो समिति गठित हुई थी, इसने मुख्य रूप से इस बात पर बल दिया था कि किसी भी प्रकार का जो फ़िल्म है या फिर इसी प्रकार का जो माध्यम है, उसमें जो रचनात्मक अभिव्यक्ति होती है, उसको सर्वाधिक महत्व दिया जाना चाहिए और इस प्रकार का जो भी कंटेंट आता है, उसके संदर्भ में वह सही है अथवा नहीं। इस पूरे मामले में निर्णय करने का जो अंतिम अधिकार होना चाहिए, वह उसको देखने वाले दर्शक या ऑडियंस का होना चाहिए। हालाँकि श्याम बेनेगल की अध्यक्षता में गठित समिति ने इस बात पे भी बल दिया था कि हमें इस पूरे मामले के संदर्भ में दर्शकों की आयु को भी ध्यान में रखना चाहिए और दर्शकों की आयु के अनुरूप ही उचित रूप में फ़िल्मों का वर्गीकरण किया जाना चाहिए, ताकि हम बच्चों और महिलाओं के अधिकारों की भी रक्षा इसके संदर्भ में कर सकें। अब अगर हम इसके संदर्भ में जो इस पूरे वाद विवाद को देख रहे हैं, तो इसमें हमें इस बात को भी समझने की आवश्यकता है कि यह पूरा विवाद किसी न किसी प्रकार से यह भी देखा जा रहा है कि इसके माध्यम से सरकारें खुद से ये कोशिश कर सकती हैं कि वह OTT प्लेटफॉर्म्स का रेगुलेशन या विनियमन खुद से करने लगें। हालाँकि अब जो इस तरीके के सेल्फ रेगुलेटिंग गाइडलाइंस या स्व विनियमन करने वाली जो गाइडलाइंस आई हैं, वह काफ़ी महत्वपूर्ण हो चली हैं। इस पूरे विवाद की पृष्ठभूमि में हम पारदर्शिता को बढ़ावा दे सकें, इसकी आवश्यकता है। साथ ही साथ जो विविध प्रकार की संस्थाएँ हमने बनाई हैं, चाहे वो फ़िल्म से संबंधित हों, चाहे वो टीवी आदि से संबंधित हों, वह जिस प्रकार से विनियमनों को लागू कर रही हैं। इस पूरी पृष्ठभूमि में हमें यह भी समझने की आवश्यकता है कि जिस प्रकार के विनियमन लागू किए जाने चाहिए वह पूर्व निर्धारित मानकों के आधार पर स्थापित हों, ताकि उनमें किसी भी प्रकार के सरकारी नियंत्रण को बढ़ावा दिए जाने का आरोप न लग सके। तो ये पूरा मामला पारदर्शिता की अपेक्षा करता है और संस्थाओं के उत्तरदायित्व को भी स्थापित करने की बात करता है। अब हम बात कर लेते हैं OTT क्या होता है, जिस शब्द के बारे में बात कर रहे हैं। OTT जिसे अंग्रेजी में कहा जाता है या फिर फुल फॉर्म है इसकी ओवर-द-टॉप मीडिया सेवाएं। यह ऐसा कोई भी ऑनलाइन सामग्री या कंटेंट प्रदाता हो सकते हैं जो स्टैंड अलोन उत्पाद के रूप में स्ट्रीमिंग मीडिया प्रदान करते हैं, जिसमें वीडियो ऑन डिमांड प्लेटफॉर्म्स हो सकते हैं, ऑडियो स्ट्रीमिंग हो सकती है या फिर इंटरनेट आधारित वॉइस कॉलिंग समाधान भी शामिल हो सकते हैं। वर्तमान में आपने इसके संदर्भ में काफ़ी उदाहरण सुने होंगे, जिसमें अमेज़ॉन है, नेटफ्लिक्स है, हॉटस्टार है, ये सभी जो हैं OTT के महत्वपूर्ण उदाहरण हैं। जो पारंपरिक मीडिया वितरण चैनल होते हैं जैसे कि दूरसंचार नेटवर्क या केबल टीवी, उनसे OTT सेवाएं इस रूप में अलग मानी जाती हैं क्योंकि यह पूर्ण रूप से इंटरनेट कनेक्शन पर आधारित होती हैं और जब तक आपके पास एक बेहतर इंटरनेट कनेक्शन है तब तक इनके द्वारा प्रदान की जा रही सभी सेवाओं का आप पूर्ण रूप से आनंद ले सकते हैं। विशेष रूप से जो कोरोना वायरस का काल आया और इसमें जो सिनेमा हॉल्स पर रोक लगी, उसके बाद OTT प्लेटफॉर्म का महत्व और लोकप्रियता काफ़ी बढ़ी है, क्योंकि उनके द्वारा काफ़ी कम कीमत पर उच्च मूल्य वाली यानी हाई वैल्यू वाली सामग्री कंटेंट दिया जा रहा है। साथ ही साथ स्वयं इन प्लेटफॉर्म्स द्वारा अब वर्तमान में काफ़ी ओरिजिनल कंटेंट, जिसमें आप वेब सीरीज़ अथवा फिल्म्स का नाम ले सकते हैं, वह प्रदान की जाती हैं, जिसमें नेटफ्लिक्स और अमेजॉन प्राइम काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। साथ ही साथ यह तकनीकी आधार पर भी आपको काफ़ी सुलभता देते हैं, जिसमें आप इन्हें मोबाइल पर, टीवी पर अथवा कंप्यूटर पर चला सकते हैं, जिसके चलते यह कई उपकरणों के साथ संगतता का विकल्प भी देता है, जो इनकी लोकप्रियता का महत्वपूर्ण कारक है। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर छः पर दिए गए आर्टिकल की, जो संबंधित है जीएस पेपर थ्री में पर्यावरण और पारिस्थितिकी से। मुख्य रूप से ये संबंधित है 2020 की आपदाओं के काल से और जिस प्रकार से हम 2020 में कोविड 19 आपदा को देखे, साथ ही साथ दुनिया के दूसरे हिस्से जैसे कि ऑस्ट्रेलिया आदि क्षेत्रों में हमने गंभीर रूप में जंगल की आग को देखा, वह सभी इस बात को संकेतित करते हैं कि किस प्रकार से जलवायु परिवर्तन के प्रभाव या फिर दुष्प्रभाव बढ़ रहे हैं और इसके संदर्भ में देशों को मिलकर एक प्रत्यास्थ या फिर अंग्रेजी में जिसे कहते हैं रेजिलिएंट प्रकार का लोचशील प्रकार का विश्व को बनाने की ज़रूरत है, ताकि दुनिया भर में जिस तरीके से चरम जलवायु की स्थितियाँ देखी जा रही हैं, इसके समक्ष हम खड़े रह सकें। और मुख्य रूप से कोशिश ये करनी होगी कि 2100 तक हम इस पूरे तापमान वृद्धि को दो डिग्री सेंटीग्रेड से कम कर सकें, आदर्श रूप में डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड तक इसे सीमित किया जा सके। मुख्य रूप से कई सारे जो देश हैं वो इसके संदर्भ में लगातार कार्य कर रहे हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों भी मिलकर इसके संदर्भ में कार्य कर रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नीदरलैंड्स में इसके संदर्भ में जनवरी 25 और 26 को वर्चुअल आधार पर जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन क्लाइमेट एडेप्टेशन समिट आयोजित किया गया और इसके माध्यम से इस बात पे बल दिया गया कि हमें किस प्रकार से एक जलवायु प्रत्यास्थ या फिर आप कह सकते हैं जलवायु लोचशील भविष्य को बनाए जाने की आवश्यकता है। अब इसके संदर्भ में बहुत सारे सुझावों की बात समय-समय पर की जाती रही है। मुख्य रूप से यदि हमें जलवायु परिवर्तन के नकारात्मक प्रभावों से बचना है तो आधुनिक विज्ञान के तरीकों को अपनाने के साथ ही जो हमारा पारंपरिक ज्ञान है उसको भी संरक्षित करना होगा और इस पारंपरिक ज्ञान को संरक्षित करने के साथ ही इसे हम आधुनिक विज्ञान के आधार पर स्टैंडर्डाइज या फिर मानकीकृत कर सकें, इसको भी किए जाने की आवश्यकता है। जैसे कि 2004 में अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जो सुनामी की घटना देखी गई, उसमें ये देखा गया कि वहाँ की जो जनजातियाँ थीं, जो आदिम जनजातियों के रूप में देखी जाती हैं, वह किस प्रकार से अपने पारंपरिक ज्ञान मात्र के आधार पर इस व्यापक सुनामी से बच सके। यानी जो स्थानीय समुदाय हैं उनके पास इस प्रकार का ज्ञान है जिससे वह जलवायु परिवर्तन अथवा चरम जलवायु स्थितियों से न केवल अपने को बचा सकते हैं, अपितु यदि हम इसको आधुनिक विज्ञानों के सिद्धांत के आधार पर विकसित करें तो निश्चित रूप से पूरी दुनिया को भी इसके संदर्भ में बचाया जा सकता है। साथ ही साथ हमें इसके संदर्भ में कोशिश करनी होगी कि पूरी दुनिया में हम व्यापक आधार पर लोचशील भविष्य के लिए फंडिंग को सुनिश्चित करें, ताकि सूखा और बाढ़ जैसी जलवायु आपदाएँ अगर देखी जाएँ तो हम उनसे बेहतर ढंग से निपट सकें। मुख्य रूप से हमें ऐसी तकनीकों में निवेश करने पर बल देना होगा जो लो कार्बन उत्सर्जन करती हैं या फिर निम्न कार्बन उत्सर्जन करने वाली आधुनिक तकनीकें हैं और कई देशों द्वारा इसके संदर्भ में प्रयास किए गए हैं। भारत द्वारा इसके संदर्भ में आपदा लोचशील अवसंरचना के लिए गठबंधन को बढ़ावा दिया गया है, coalition for disaster resilient infrastructure. इसके अलावा भारत ने यह प्रयास किया है कि हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के माध्यम से सौर ऊर्जा का लाभ उठाने के लिए देशों के साथ मिलकर कार्य करें।
भारत, ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों द्वारा इसके संदर्भ में लगातार प्रयास किए जा रहे हैं ताकि भविष्य में होने वाला जो जल संकट है उससे निपटने के लिए हम जल संसाधन प्रबंधन को बढ़ावा दे सकें। मुख्य रूप से इसके संदर्भ में कोशिश की जा रही है कि हम ऐसी हरित तकनीकों का निर्माण करें जो बेहद कम कार्बन उत्सर्जन करती हों अथवा शून्य कार्बन उत्सर्जन करती हों। इसके तहत हाइड्रोजन ईंधन पर बल दिया जा रहा है, कार्बन को कैप्चर करने, उसको प्रयोग करने, उसके स्टोरेज पर बल दिया जाता है, मृदा कार्बन के उपयोग पर बल दिया जा रहा है। साथ ही साथ हम इसके संदर्भ में जो हमारा ऊर्जा है उसको स्टोर करके नवीकरणीय ऊर्जा के विकास पर बल दे सकें, इस पर भी देशों का जोर है। साथ ही साथ जो अधिक कार्बन उत्सर्जित करने वाले क्षेत्र हैं, जैसे कि परिवहन का क्षेत्र, स्टील, एल्यूमीनियम आदि क्षेत्र, उनको हम न्यून कार्बन उत्सर्जन वाले क्षेत्र बनाएं, कार्बन मुक्त बना सकें, इसके लिए भी प्रयासों को किया जाना आवश्यक है। लेकिन इसके लिए लगातार इस बात पर बल दिया जाता है कि विकसित देशों की ये जिम्मेदारी बनती है कि वह विकासशील देशों को समयबद्ध आधार पर हरित तकनीकों का स्थानांतरण करें। मुख्य रूप से इसमें पार्टनरशिप यानी भागीदारी को बढ़ावा देने की आवश्यकता है, तभी हम जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में लोचशील उपायों को बेहतर ढंग से लागू कर सकेंगे। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर सात में दिए गए आर्टिकल की, जिसका संबंध जीएस पेपर थ्री में पर्यावरण और पारिस्थितिकी से है। मुख्य रूप से यह संबंधित है तेलंगाना के कवाल टाइगर रिजर्व में मानव वन्य जीव संघर्ष के उदाहरण के रूप में। कवाल टाइगर रिजर्व जो क्षेत्र है वहां पे ये देखा जा रहा है कि एक बाघ द्वारा कुछ व्यक्तियों का शिकार किया गया है और इसके आधार पर उस बाघ पर मानवहंता या फिर मैन ईटर होने का आरोप लगाया गया है। इसके संदर्भ में लगातार घटनाएं देखी जा रही हैं, जिसे हम कह सकते हैं एक तरीके से मानव और वन्य जीवों का संघर्ष। यह जो मानव और वन्य जीवों का संघर्ष है उसके संदर्भ में विशेषज्ञ कई सारे कारकों की भूमिका बताते हैं। मुख्य रूप से इस बात पे बल दिया गया है कि हाल के समय में जिस प्रकार से भारत द्वारा वन्य जीव जैसे कि बाघ आदि को बचाने की दिशा में प्रयास किए गए हैं, उसके चलते उनकी संख्या ज़रूर बढ़ी है, लेकिन जो उनका निवास क्षेत्र है वह लगातार सिकुड़ता जा रहा है, लगातार उसका व्यापक विनाश होता जा रहा है। इसी की तुलना में जो मानव द्वारा निवास करने के स्थान हैं, मानव द्वारा कृषि करने के स्थान हैं, पशुचारण क्षेत्र है, उनमें लगातार वृद्धि हो रही है। और इसके चलते हम लगातार उन प्राकृतिक संसाधनों का भी दोहन कर रहे हैं जो बाघों जैसे प्राकृतिक जीवों के निवास स्थल के रूप में जाना जाता है। अब इससे एक प्रकार का विरोधाभास पैदा हो रहा है कि हम बाघों की जनसंख्या को बढ़ता हुआ देख रहे हैं, वहीं दूसरी ओर उनके क्षेत्र सिकुड़ते जा रहे हैं जो संघर्षों को बढ़ा देता है। यदि हम आंकड़ों के बारे में बात करें तो चौथी टाइगर जनगणना, बाघ जनगणना के अनुसार भारत में लगभग आप कह सकते हैं तीन हजार बाघ हैं, लगभग तीन हजार उन्नीस सौ सड़सठ। इन जो गिनती है बाघों की वह 2006 में 1411 थी, जो वर्तमान में बढ़कर 3000 हुई है। लगातार इसमें वृद्धि देखी गई है, जो 2006 में 1411, 2010 में 1706, 2014 में 2226 हो गई है। अब इसके संदर्भ में यह कह सकते हैं कि भारत द्वारा जो प्रोजेक्ट टाइगर को अपनाया गया वह काफ़ी सफल साबित हुआ है। भारत ने इसके संदर्भ में सेंट पीटर्सबर्ग घोषणा 2010 के अनुसार जो बाघों की संख्या को दुगना करने का लक्ष्य रखा था वह भी प्राप्त किया है। हालाँकि इसके संदर्भ में जो राष्ट्रीय प्राधिकरण है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए, उसका ये कहना है कि भारत में जितना क्षेत्र विद्यमान है मुख्य रूप से बाघों के संरक्षित क्षेत्र के संदर्भ में, वहाँ पे बाघों की जो जनसंख्या है उसके अनुपात में अब यह समस्या देखी जा सकती है कि भविष्य में बाघों की संख्या ज़्यादा हो जाएगी और उनके लिए जो संरक्षित क्षेत्र हैं वो कम पड़ने लगेंगे और निश्चित रूप से इससे भविष्य में संघर्ष और भी बढ़ सकते हैं, क्योंकि भारत में बाघों के उपलब्ध क्षेत्र के संदर्भ में अधिकतम 3000 बाघ ही संभव हैं। इसी के संदर्भ में हम लगातार इस बात को देख रहे हैं कि किस प्रकार से जो बाघ हैं वह अपने लिए संरक्षित क्षेत्र या फिर वन्य जीव अभ्यारण्य क्षेत्र से बाहर निकलकर मानव क्षेत्र में आ जाते हैं। मुख्य रूप से जो महाराष्ट्र तेलंगाना क्षेत्र है, जहां पे बाघों की संख्या काफ़ी तेज़ी से बढ़ी हुई देखी गई है, वहां पे इस तरह की घटनाएँ लगातार देखी जा रही हैं। जो कवाल टाइगर रिजर्व है वह भी इसके संदर्भ में काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह जो टाइगर रिजर्व है उसका जुड़ाव महाराष्ट्र के तडोबा, टिपेश्वर बाघ अभ्यारण्य के साथ ही इंद्रावती टाइगर रिजर्व जो छत्तीसगढ़ में विद्यमान है वहां से भी है। अब ये सब सारे के सारे जो टाइगर रिजर्व हैं इनको आपस में जोड़ने के लिए टाइगर कॉरिडोर्स की भी स्थापना की गई है। हालाँकि इन सभी प्रयासों के बावजूद संघर्ष बढ़े हैं, जिसको निवारित करने के लिए हमें कार्य करना होगा। मुख्य रूप से हमें इस संदर्भ में ये प्रयास करने होंगे कि जिस तरीके से वर्तमान में संघर्ष देखे जा रहे हैं उन सभी संघर्षों को कम करने की दिशा में हम निवारण उपायों को अपनाएं। मुख्य रूप से इसके संदर्भ में विशेषज्ञों द्वारा यह कहा जाता है कि वर्तमान में जो हमारा वन्य जीव संरक्षण का दृष्टिकोण है, वह केवल पार्कों तक सीमित नहीं होना चाहिए, अपितु इसके संदर्भ में व्यापक प्रयासों को किए जाने की आवश्यकता है। मुख्य रूप से इसके संदर्भ में हमें सह जीवन दृष्टिकोण को अपनाना होगा को ऑकरेंस अप्रोच। इसके तहत मुख्य रूप से हमें मानव जीवन को महत्व दिए जाने के साथ ही जो जीव जंतु हैं, उनको भी रहने का अधिकार है, इस दृष्टिकोण को समझना होगा। और जो संरक्षण की बात की जाती है, उस संरक्षण में सामुदायिक भागीदारी या फिर आप कह सकते हैं समुदायों की भागीदारी को बढ़ावा देना होगा। साथ ही साथ जो वन्य जीव हैं, वह भटक कर मानव जनसंख्या क्षेत्र में ना आए। इसके संदर्भ में हमें सरल चेतावनी और क्षति निवारण प्रथाओं को अपनाने की आवश्यकता है। इसके तहत हम जो फ़सलों में बाड़ लगाते हैं, उसमें सुधार लाए जा सकते हैं। बेहतर पशुपालन के तौर तरीकों को अपनाया जाता है, ताकि जो पशुपालन है या फिर जो पशु हैं, उनको ध्यान में रखते हुए उनको इस प्रकार से नहीं रखा जाए कि वह बाघों आदि के आसान शिकार बने। साथ ही साथ सामुदायिक आधार पर संरक्षण उपायों के तहत कोशिश ये की जाती है कि पूरा का पूरा जो समुदाय है, वह बाघों से प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली के विकास के संदर्भ में सामूहिक रूप से प्रयास करे, ताकि इस प्रकार की जो घटनाएँ हैं, उनका हम समय रहते ही निवारण कर सकें। साथ ही साथ हमें इसके संदर्भ में इस बात को भी ध्यान में रखना होगा कि जो वन्य जीव संरक्षित क्षेत्र हैं या फिर जो टाइगर रिजर्व आदि क्षेत्र हैं, वहाँ पर बाघों को पर्याप्त भोजन और जल की उपलब्धता हो। इसके संदर्भ में यह सलाह दी जाती है कि जो हिरन और सुअर जैसे जानवर होते हैं, जो मुख्य रूप से बाघ और दूसरे मांसाहारी आबादी के लिए एक प्रकार से आधार बनते हैं या फिर आप कह सकते हैं भोजन बनते हैं, उनके अवैध शिकार को नहीं किया जाना चाहिए। साथ ही साथ हमें इसके संदर्भ में जो जंतु हैं, जो बाघ हैं, उनके प्रति उनके व्यवहार को समझने के लिए उनके संदर्भ में बेहतर प्रबंधन प्रथाओं को अपनाने के संदर्भ में प्रयास किए जाने की आवश्यकता है, क्योंकि कई बार ये देखा जाता है कि जब भी कोई तेंदुआ, बाघ मानव क्षेत्र में आ जाता है तो लोग दहशत में आ जाते हैं और वह उसको पीट पीट कर मार देते हैं, जिससे और ज़्यादा समस्याएँ बढ़ जाती हैं। साथ ही साथ हमें यह भी देखना होगा कि भारत में वर्तमान में जिस प्रकार से विविध प्रकार के जंतुओं आदि के प्रति संरक्षण की सीमाओं को बढ़ाया गया है, उसी के साथ ही साथ हम यह भी देख रहे हैं कि विविध प्रकार के जंगली जानवरों द्वारा समय-समय पर विनाश कर दिया जाता है, फसल खराब कर दी जाती है, तो इसके संदर्भ में फसल बीमा होना चाहिए। और साथ ही साथ जंतुओं को वन्य जीव संरक्षण के क्षेत्र में एक जगह से दूसरी जगह लाए जाने के संदर्भ में जो कॉरिडोर्स आदि स्थापित किए जाते हैं, उनको सुरक्षित बनाने की ज़रूरत है। इसके संदर्भ में बेहतर इको ब्रिज आदि बनाने की ज़रूरत है। और साथ ही साथ यदि हम चाहें तो फंड्स की कमी को पूरा करने के लिए कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी या फिर सीएसआर के फंड्स का भी प्रयोग कर सकते हैं और एक बेहतर दृष्टिकोण के साथ हम सामने आ सकते हैं, ताकि इस प्रकार के जो संघर्ष हैं उनको हम न्यून से न्यून कर सकें। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर आठ पर दिए गए एक अन्य आलेख की, जो संबंधित है जीएस पेपर टू में हेल्थ या स्वास्थ्य से। यह संदर्भित है बेंगलुरु के National Institute of Mental Health and Neurosciences यानी निमहांस द्वारा किए गए एक अध्ययन से, जिसके तहत इस धारणा को खारिज कर दिया गया है कि यदि कोई बहुत ज़्यादा शराब पीता है और उसके बाद वह शराब पीना बंद कर देता है तो शराब के अत्यधिक सेवन से होने वाले स्वास्थ्य के नुकसान को कम किया जा सकता है। इसका तात्पर्य यह है कि यदि आप अत्यधिक शराब का सेवन करेंगे औसतन 10 ड्रिंक्स पर डे, तो भविष्य में ऐसा हो सकता है कि आपका जो डीएनए है या फिर आनुवांशिक जो आपका पदार्थ है उसमें अपरिवर्तनीय परिवर्तन हो सकते हैं और ये तब भी बने रहेंगे जब आप शराब के सेवन को छोड़ देंगे। इसके तहत जो अध्ययन किया गया उसमें इस बात को पुष्ट किया गया है कि यूँ तो माता-पिता से हम आनुवांशिक पदार्थ यानी जीन, डीएनए आदि को विरासत में पाते हैं, लेकिन यह जो जीन एक्सप्रेशन होता है, जीन की अभिव्यक्ति होती है, वह प्रत्येक व्यक्ति में एक अनोखे ही तरीके से विनियमित होती है जो उसकी जीवन शैली से प्रभावित होती है। और यदि कोई व्यक्ति एक सीमा से ज़्यादा अल्कोहल, शराब का सेवन करता है तो ऐसा संभव है कि उसका जो जीन एक्सप्रेशन है, जीन अभिव्यक्ति है, उसका पैटर्न नकारात्मक रूप से प्रभावित होगा और यह काफ़ी सारी प्रणालीगत जटिलताओं को ला सकता है। और इसी के चलते यह निर्णय दिया गया है कि डीएनए में संभावित बदलाव आ सकते हैं अत्यधिक शराब को पीने से। मुख्य रूप से इस शोध के माध्यम से इस बात पर बल दिया गया है कि जो शराब का प्रभाव है वह उन लोगों में अधिक स्पष्ट होता है जो बेहद कम उम्र से ही शराब पीना शुरू कर देते हैं। और इससे इस बात पुष्ट होती है कि जो व्यक्ति जल्दी पीना शुरू कर देते हैं वह अपने स्वास्थ्य को किस प्रकार से हानि पहुंचाते हैं, क्योंकि जल्दी पीना शुरू करना शारीरिक रूप से कई जीनों को बदल सकता है जिसमें मस्तिष्क में होने वाले बदलाव भी शामिल हैं। तो मुख्य रूप से शराब के दुष्प्रभावों के संदर्भ में यह आलेख काफी महत्वपूर्ण हो सकता। अब हम बात कर लेते हैं मेंस प्रैक्टिस क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, फिल्मों और मीडिया के प्रति एक पुलिस दृष्टिकोण केवल दुष्प्रचार की एक एकल संस्कृति मोनोकल्चर का ही विकास करेगा, क्या आप सहमत हैं? अपने मत को तर्क से पुष्ट करें। 10 अंक 150 शब्द। दूसरा प्रश्न है, स्वदेशी ज्ञान, पर्यावरण और परिवर्तन के अन्य रूपों के जवाब में अनुकूलन और प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन रणनीतियों के विकास के लिए एक अमूल्य आधार है। चर्चा करें। 150 शब्द 10 अंक। तो आज की परिचर्चा के आधार पर इन दोनों प्रश्नों को लिखने का प्रयास आप कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हमने आज के अंक के माध्यम से महत्वपूर्ण आर्टिकल्स की चर्चा की। हम ये आशा करते हैं कि आपको हमारी पहल पसंद आ रही है। यदि आपको हमारे द्वारा दिए गए वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आज के अंक में फ़िलहाल इतना ही। धन्यवाद।